जय महाकाल गाइस, आप सभी का Shashi's Tadka Kitchen में स्वागत है। कढ़ाई पनीर सब्जी बनाने के लिए एक स्पेशल मसाला तैयार करिए और फिर देखिए कढ़ाई पनीर का स्वाद। मेरी गारंटी है इतना स्वादिष्ट ये सब्जी बनेगा कि सभी उंगलियां चाटते रह जाएंगे। बिना देरी किए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। आज हम कढ़ाई पनीर बनाने वाले हैं तो उसके लिए 200 ग्राम पनीर लिया है। बारीक काट करके अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और बारीक काट करके एक टमाटर लिया है। एक टमाटर का बीज हटा करके काट कर लिया है और एक टमाटर का प्यूरी बना करके लिया है और दो चम्मच के जितना मैंने क्रीम लिया है। दो प्याज को इस तरीके से काट करके लिया है, एक शिमला मिर्च भी काट करके लिया है और एक बारीक काट करके प्याज ले लिया है। तैयारी तो यहाँ हो गई है सब्जी बनाने के लिए। सबसे पहले हम स्पेशल मसाला अपना तैयार करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम मसाला इसके लिए तैयार कर लेते हैं इस सब्जी के लिए। तो यहाँ पर पैन चढ़ा दिया है गैस पर और गैस का फ्लेम लो रहेगा। लो फ्लेम पर इन मसालों को हमें रोस्ट करना है। 20 से 25 दाने काली मिर्च, एक बड़ा इलायची, तीन से चार सूखे लाल मिर्च और एक बड़ा चम्मच मैंने धनिया साबुत लिया है और एक चम्मच मैंने जीरा लिया है साबुत। और एक चम्मच इसमें जब ये सभी मसाले रोस्ट हो जाएंगे उसके बाद हम डाल देंगे कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को गैस का फ्लेम बंद करने के बाद डालना है क्योंकि पैन काफ़ी गर्म रहेगा तो ये रोस्ट हो जाएगा। और जब ये अच्छे से मसाले ठंडे हो जाएंगे तब इसे आप ग्राइंड कर लीजिए, या तो दरदरा सा या फिर खलबट्टे में डाल करके इसे कूट लीजिए। तो मैं इसे माम जस्ते में डाल करके इसे दरदरा सा कूट करके पाउडर इसका तैयार कर लूँगी। मैंने गैस पर कढ़ाई रख दिया है, गैस ऑन करके उसमें डाला है एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा तो उसमें डालना है एक तेज़पत्ता, एक चम्मच जीरा और दो पिंच हींग डाल देंगे। तो ये सभी चीज़ें जैसे ही चटक जाएंगे तो बारीक कटा हुआ प्याज डाल देना है। प्याज को हल्का सुनहरा होने तक भून लेना है। और दूसरे साइड एक और कढ़ाई मैंने रख दिया है और उसमें एक छोटा चम्मच के जितना मैंने रिफाइंड ऑयल डाल दिया है। ऑयल जैसे ही गर्म हो गया है तो उसमें जो कटे सब्जियां हमने रखे थे, पनीर, शिमला मिर्च और प्याज, ये सभी डाल करके एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पर भून लेना है। कढ़ाई पनीर का जो मसाला तैयार किया है तो सबसे मेन मसाला वही है। और इसमें अब डाल दिया है देखिए आधा छोटा चम्मच के जितना नमक ताकि ये फीका ना लगे, और आधा छोटा चम्मच के जितना काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है और दो पिंच के जितना मैंने हल्दी डाल दिया है कलर के लिए। और इसे एक मिनट के लिए मैं चलाते हुए भून लूँगी ताकि सभी सब्जियों का कच्चापन निकल जाए। उसके बाद मैंने जो टमाटर काट के रखे थे वो भी डाल दिया है और इसी के साथ भून लेना है। दूसरे साइड जो मैंने भूनने के लिए मसाले रखे हैं तो उसमें बारीक कटा हुआ अदरक, लहसुन, प्याज ये सभी चीज़ें डाल देने हैं और इसे भी चलाते हुए भून लेना है अच्छे से।
कढ़ाई पनीर का जो मेन मसाला है उसे देखिए दरदरा सा कूट करके मैंने तैयार कर लिया है। कुछ इस तरीके का पाउडर ये तैयार हो गया है। आज की सब्ज़ी का यही मेन मसाला है और इसी से हमारे कढ़ाई पनीर में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा।
दो से तीन मिनट के लिए देखिए यहाँ पर सब्जियों को मैंने भून लिया है अच्छे से। अब इसमें एक चम्मच डाल देंगे कढ़ाई पनीर मसाला और डाल करके इसे मिक्स कर लेना है और गैस का फ्लेम अब यहाँ पर बंद कर देंगे। सब्ज़ी तो भून गई है, अब मसाला भून करके तैयार कर लेते हैं। तो
प्याज, अदरक, लहसुन ये सभी चीज़ें भून गई हैं। अब इसमें बारीक कटा हुआ टमाटर और टोमेटो प्यूरी दोनों डाल देने हैं एक साथ और स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च powder, half table spoon turmeric powder और एक टेबल स्पून कोरिएंडर पाउडर डाल दिया है और आधा टीस्पून मैंने डाल दिया है गरम मसाला और दो टेबल स्पून डाल देंगे इसमें घर की ताज़ी मलाई और थोड़ी सी एक चम्मच के जितना मैंने मलाई बचा लिया है, इसे बाद में डालेंगे। अगर आपके पास अमूल फ्रेश क्रीम है तो वो भी डाल सकते हैं, नहीं है तो घर के ताज़ी मलाई से भी काम चला सकते हैं। तो देखिए अब इन मसालों को कवर करते हुए लो फ्लेम पर आराम से भूनने देना है जब तक कि इसमें से अच्छी सी खुशबू नहीं आ जाती है। तो देखिए पाँच मिनट भून लेने के बाद इसमें वार्म वाटर डाल दिया है मैंने। अब इसमें जो हमने कढ़ाई पनीर के लिए मसाला तैयार किया था वो डाल देना है। तो दो बड़ा चम्मच मैं इसमें मसाला डाल दूँगी और आधा चम्मच के जितना मसाला मैंने बचा लिया है क्योंकि उससे हम नान बनाएँगे। अब इन मसालों को अच्छे से मिला लेंगे और कवर करके इसे पकने देते हैं। मसालों को भूनना सभी को आता है तो जब तक इसमें से इस तरीके से देखिए ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता है, खूब अच्छे से आपके मसाले पक नहीं जाते हैं, तब तक इसे आप पका लीजिए। मसाले यहाँ पर पक गए हैं तो जो सब्जियाँ हमने भून करके रखे थे अधकचे, वो सब्जियाँ इसमें डाल देने हैं और अच्छे से करेंगे मिक्स। अब अच्छे से इसे मिला लेना है। अब एक ज़रूरी बात, अगर आप यहाँ पर इस तरीके से सूखा ही खाना चाहते हैं, यानी मसाले के साथ इसे थोड़ा सा दो चार चम्मच पानी डाल दीजिए और पका लीजिए, नहीं तो थोड़ा सा ग्रेवी के साथ अगर खाना चाहते हैं तो इसमें थोड़ा सा डाल दीजिए वार्म वाटर, जैसे मैंने यहाँ पर डाला है।
सिंपल सी बात है, अगर आप ग्रेवी वाला खाना चाहते हैं तो ग्रेवी वाला बना सकते हैं और नहीं तो अगर सूखा खाना चाहते हैं तो दो चार चम्मच पानी डाल लीजिए और सब्ज़ी को पाँच मिनट के लिए कवर करके पका लीजिए। तो ये चॉइस आपकी है कैसा खाना चाहते हैं। तो मैंने बचा हुआ क्रीम डाल दिया है और अच्छे से मिक्स कर लिया है, कवर करके पाँच मिनट इसे पका लेना है।
इस सब्ज़ी के साथ खाने के लिए हम फटाफट से डो तैयार कर लेते हैं पराठा नान के लिए। तो यहाँ पर वन फोर्थ कप दही ले लिया है, वही मसाला मैंने डाल दिया है कढ़ाई पनीर का जो बचा करके रखा था। एक चम्मच मैंने सफ़ेद तिल डाल दिया है, नमक स्वाद के अनुसार डाल दिया है और एक छोटा चम्मच के जितना मैंने घी डाल दिया है। आप बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसकी जगह पर। आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच कलौंजी, आधा चम्मच चीनी, एक टीएसपी मैंने डाल दिया है बेकिंग पाउडर और हाफ टीएसपी डाल दिया है बेकिंग सोडा। इन सभी चीज़ों को डाल करके अच्छे से मिला लेंगे।
अच्छे से मिला लेंगे और पाँच मिनट के लिए इसे रख देना है। उसके बाद जो रोटी के लिए आप आटा रोज़ाना यूज़ करते हैं, वही आटा हमें इस्तेमाल करना है नान बनाने के लिए भी। तो यहाँ पर देखिए, एक से डेढ़ कप के जितना मैंने आटा ले लिया है। तो आटे को सभी चीज़ों के साथ पहले मिला लेते हैं, उसके बाद ज़रूरत के हिसाब से गर्म पानी के साथ इसे गूँथ लेना है।
तो देखिए, यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका डो तैयार कर लेना है।
डो यहाँ तैयार हो चुका है तो इसे कवर करके बस एक से दो मिनट के लिए रख देते हैं ताकि आटा जो है सेट हो जाए और नहीं तो आप इसे खूब अच्छे से मसल करके तुरंत इसका नान तैयार कर सकते हैं। और सब्ज़ी भी यहाँ पर मेरी बन करके तैयार हो गई है। होटलों में जब आप सबने ऑर्डर किया होगा तो छोटे छोटे कढ़ाइयों में ये सब्ज़ी खाने के लिए मिलती है। जीरा राइस के साथ या नान के साथ खाने के लिए मिलती है। तो होटल जैसा कढ़ाई पनीर आप घर पर ही बना सकते हैं तो घर पर ही बना करके एंजॉय कर सकते हैं इसे। तो अब इसके साथ खाने के लिए हम नान तैयार कर लेते हैं अपना। तो आप सब चाहे तो इस तरीके से रोटी की तरह ही बेल करके इसको बना सकते हैं, यानी सिंपल तरीके से बना सकते हैं, या फिर एक दूसरा तरीका है, इस तरीके से कई परत में आप फोल्ड करके घी लगाते जाइए, यानी बटर या तो बटर लगाते जाइए या फिर घी लगाते जाइए और कई राउंड में फोल्ड करते जाइए तो इस तरीके से परतदार आपके नान बन करके तैयार हो जाएँगे। या फिर आप रोटी की तरह ही सिंपल तरीके से इसे सेक सकते हैं दोनों साइड से। टेस्ट में आपके वही नान का ही टेस्ट आता है, यकीन मानिए बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर बटर के साथ इसको बना रहे हैं तो इसका टेस्ट और दुगना आता है।
नहीं तो आप इसे सिंपल घी से ही लगा करके दोनों साइड सेक लीजिए अच्छे से और बीच से इस तरीके से काट लीजिए और एक प्लेट में सर्व कर दीजिए। और लीजिए, नान मेरा बन करके तैयार है और यहाँ पर सब्ज़ी भी हम फटाफट से सर्व कर लेते हैं एक पैन में। मैंने यहाँ सर्व कर लिया है सब्ज़ी को।
और लीजिए, पैन में मैंने कढ़ाई पनीर सर्व कर लिया है और यहाँ पर मैंने सर्व कर लिया है अपना पराठा नान। तो मैंने थोड़ा सा यहाँ पर आप सभी को नान की भी रेसिपी दिखा दिया वीडियो में, क्योंकि मैं पहले नहीं दिखाने वाली थी। फिर मैंने सोचा कि आप सभी को मैं थोड़ा सा नान की भी रेसिपी दिखा दूँ एक झलक, इसलिए मैंने थोड़ा सा यहाँ पर इस रेसिपी को शेयर किया है आप सभी के साथ। कढ़ाई पनीर की सब्ज़ी भी बन करके तैयार है और साथ में खाने के लिए है पराठा नान। आप सबको ये रेसिपी कैसा लगा तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को।
मिलते हैं फिर नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।